दिल्ली को लेकर केंदर सरकार ने मोदी जी की सरकार ने कल जो बिल पास किया है वो बेसिकली ये दिखाता है कि मोदी जी की सरकार भारती जंता पार्टी की सरकार अरविंद केजरिवाल जी को लेकर उनके काम को लेकर किस तरह से असुरक्षित महसूस कर रही है आज देश में लोग बात करने लगें कि अर्विंद केज्रिवाल जी मोदी जी के विकल्प में हो सकते हैं लोग बात करने लगें कि मोदी जी के अलावा देश में कौन व्यक्ति है जो देश को एक अच्छी गवर्नेंस दे सकता है देश के लोगों के लिए काम कर सकता है केजरिवाल जी को आगे बढ़ने से रोकने के लिए बिल लाया गया है केजरिवाल जी की लोग प्रियता को केजरिवाल जी के काम को आगे बढ़ने से रोकने के लिए बिल लाया गया है पिछले 6 साल के अंदर दिल्ली में खुब काम हुएं और यह हम नहीं कह रहें पूरी दिल्ली कह रही है पूरी देश में इस पे चर्चा हो रही है दुनिया में इस पे चर्चा हो रही है इस्टडी की जा रही है कि दिल्ली में क्या काम हुएं कैसे हुएं विप्रीव परिश सिस्टम की चर्चा हो रही है सरकारी स्कूल अच्छे हो गए सरकारी स्कूलों के नतीजे शांदार आने लगे सरकारी स्कूलों के बच्चे कॉम्टिशन में जाने लगे आज दिल्ली के अस्पताल अच्छे हो गए, कोविड मैनेजमेंट शांदार रहा, इन अस्पतालों की वज़े से दिल्ली के हेल्थ सिस्टम की वज़े से महुला क्लिनिक की चर्चा सारी दुनिया में हो रही है, तो ये सारी ऐसी चीजें है, जो कही ना कहीं भारतीय जन्ता पार्टी को बेस्टा कर रही है। आज दिल्ली में बिजली फ्री मिल रही है। два 24 गंटे मिलने लगी हैं। भरती-जिन्ता पार्टी से यह नहीं हो रहा कहीं भी। आज दिल्ली में पानी का इस्तर सुधर गया। टैंकर माफिया खत्म हो गया। लोगों को पानी फ्री मिल रहा है पीने का साफ पानी फ्री मिल रहा है भारती जंता पार्टी से यह कहीं नहीं हो रहा है इसलिए भारती जंता पार्टी मोदी जी बेचैन हो गए है एसुरक्षित महसूस करने लगे हैं कि केजरिवाल जी की इस राजनीती के सामने भारती जंता पार्ट की बात नहीं करता पूरे देश में कहीं कोई बीजेपी मॉडल की बात नहीं करता लोग पूछते हैं कि भाई जब दिल्ली जैसे छोटे राज में दिल्ली जैसे राज में जहां बिजली बनती तक नहीं है संसाधन नहीं है बिजली बनाने के वहां अगर बिजली 24 घंटे मिल सकती है, और दोति हई आबादी को विजली फ्री मिल सकती है, तो फिर भारती-जनता प्रटी के वो राज्ये, जहां संसाधन भी परचर मात्रा में हैं, वहाँ विजली सस्ती क्यों नहीं मिल सकती, वहाँ चौन नहीं मिल सकती, अगर केजरिवाल प्रचुर मात्रा में हैं, वहां बिजली सस्ती क्यों नहीं मिल सकती, वहां 24 घंटे क्यों नहीं मिल सकती, अगर केजरीवाल जी दिल्ली के स्कूलों में इतना काम कर सकते हैं, तो भारती जनता पर्टी ने कहीं कोई सी स्कूल में काम क्यों नहीं किया, इन्होंने कोई बागी राध्यों में पीने का पानी ठंग में क्यों नहीं मिल पा रहा ये लोग सब्सक्राइब करें। और ये कईजरिवाल मॉडल से घ्बरा गएं यहिसरक्षित महसूस कर रहे हैं कईजरीवाल मॉडल के सामने आज इसलिए ये बिल लाया गया है आज जहां भी जाओ हमारी तो नई नई पार्टी है चारण तरफ केजरिवाल मॉडल की डिमांड हो रही है आप किसी राज्जे में चले जाओ वहां लोग कहते हैं जी काश हमारे यहां भी केजरिवाल जी जैसा कोई मुख कार किया है किस तरह से आज हिमाचल के गाउं गाउं में भी चुनाव हो रहा है तो लोग केजरिवाल जी के नाम पे वोट कर रहे हैं आज पंचाय चुनाव से लेके नगर निगम चुनाव से लेके लोग राज्यों के चुनाव में इंतजार कर रहे हैं कि हमारे राज्यों के लिए अच्छी बसें चाहिएं फ्री बसें चाहिएं यह सब लोग केजरीवाल मॉडल की चारों तरफ डिमांड हो रही है अब जैसे यह तो बहुत बेसिक चीजे हैं पर जो विजन केजरीवाल जी लेके आते हैं वो भी इनके लिए बड़ा चैलेंज है क्योंकि जो केजरीवाल जी का विजन है गवर्नेंस का उसके सामने भारती जनता पार्टी या मोदी जी कहीं टिकते नहीं मुक्यमंत्री एविंद केजरीवाल जी दिल्ली में एक योजना लेके है कि हम घर घर हर गरीब आदमी को घर घर में राशन पहुंचाएंगे अब उससे घबरा गए इनकी भी सारे जगे राशसरकारे हैं हर देश भर में राशन बठता है लेकिन यह नहीं सोच सकते क्योंकि इनको उसमें चोरी करनी है इनका मोडल चोरी का मोडल है इनका मोडल बहीमानी का मोडल है यह यह निसोचेंगे की आम आदमी को जिसके पस गरीब आदमी है उसके पास राशन काड़ है उसको राशन लेने genetically काने पढ़ते है उसके घर में राशन पहुँच जाए तो अब यह इसमें अडंगे लगाने लगे इन्होंने सोचा इसको रोक दिया जाए आपको धिहान होगा कि डोरिश्टेप डिलीवरी ओफ सर्विसिज के जीवाल जी एक योजना लेके आए कि सरकार से कोई भी सर्टिफिकेट बनवाना हो सरकार से कोई डॉकुमेंट लेना हो तो लोगों को सरकारी दफ्तरों के धक्के ना खाने पड़ें बोषर सरकार का आदमी लोगों के घर पे आए और वो लोगों का घर पे आके काम करके जाएगा ये मॉडल अरविन केजरिवाल जी ने दिया इनकी केंदर में सरकार है इनकी राज्यों में सरकार है जाएए जहीं लगए निटे मॉडल को कहीं tr與-ắng इस तरह के model आपको समझ में नहीं आ रहा तो दिली से model उठाके लगा देते वो नहीं करेंगे यह करेंगे कि यह model कैसे फेल हो जाए दिली के लोगों को भी यह services का फायदा ना मिले दिली के लोगों को जो यह सुवधाय मिल रही है आज पूरे देश में मोधी सरकार कहीं कोई काम नहीं कर पा रही है भारती जिनता पार्टी की सरकार हैं कहीं कोई काम नहीं कर पा रही है बस अब यह एक काम कर रहे हैं के जिवाल जी जो काम करना चाह रहे हैं जो उन्होंने किये हैं उसमें अडंगा लगा दो उसको रोक दो किसी दरह से उसमें लगातार अर्चने ल शे साल में दिल्ली में अर्विन केजरिवाजी के काम रोकने की हर तरह से कोशिश की लेकिन आज तक रोक नहीं पाए जितना जोर से उन्होंने रोकने की कोशिश की उतना जोर से उन्होंने फाइट बेक किया और आज दिल्ली में आप सब देख रहे हैं कि कितने जबरदस्त क हुए हैं इनकी तमाम अर्चनों के बाद हुए है जब छह साल में इतने तमाम अर्चनों के बाद इतने काम हो गए तो काम तो नहीं रुकेंगे दिल्ली में यह उनका कमिट्मेंट है काम तो नहीं रुकने देंगे फाइट चाहे जितने जोर से करनी पड़े लेकिन ये भी मुझे जो मूल रूप से बात रखनी है कि आज पूरे देश में इस बात पे चर्चा हो रही है कि मोदी जी का विकल्प कौन है मोदी जी का मॉडल तो फेल होता जा रहा है मोदी जी का विकल्प ढूनने लगें अब लोग और कही न कहीं ये बात होने लगी है मोदी जी के मुकाबले में अर्विन केजरिवाल जी बहतर लीडर हो सकते है देश के लिए उनका गवर्नेंस का मॉडल देश के लिए बहतर गवर्नेंस मॉडल हो सकता है और अगर अरविंद केजरिवाल जी इसी तरह से काम करते रहे तो धीरे धीरे एक दिन वो देश के ऐसे लोग प्रिया निता बन जाएंगे जिनके बारे में लोग कहते हैं वह यह तो काम करता है यह जो कहता है वो करके दिखाता है जुमला नहीं बूलता यह मैनिफेस्टों में कुछ और लिखे और बात कुछ और करे ऐसे नहीं करते यह टोकनिज्म नहीं करते कि जी चार लोगों को फ्री बिजली का फायदा दे दिया और उसके बाद में सब इधर इधर हो गई बात सेग्मेंट के लिए उस सेग्मेंट के लिए अमीर गरीब हर महिला के लिए बस फ्री है तो मैं कह रहा हूं कि इनकी नीद हराम हो गई है इस वज़े से और अच्छे कामों को रोकने के लिए आज मोदी जी नेगेटिव राजनीती कर रहे हैं मोदी जी को आज देश की तरक्की रोकने के लिए काम करने पड़ रहे हैं क्योंकि वो केजरिवाल जी से घबरा गए उनको दिल्ली की तरक्की रोकनी पड़ रहे हैं उनको देश की तरक्की रोकने के लिए कानून लाने पड़ रहे हैं वो तो देश के प्रधान मंतरी हैं, वो तो कहीं भी अच्छा काम कर सकते हैं, उनके पास तो स्पेस ही स्पेस है, पर वो अच्छे काम नहीं करेंगे, प्रधान मंतरी का ओधा, प्रधान मंतरी का पद एक तरह से देश में पिता के समान होता है, उनके लिए वो किसी भी राज जो में भी वो काम हो सके पूरे देश की जंता को किसी अच्छे मॉडल का फायदा मिले इसकी जगे नेगेटिव राजनीती कर रहे हैं मैं मोदी जी को कहना चाता हूं मोदी जी लकीर खींचने के लिए हिंदुस्तान में एक बड़ी अच्छी कहावत है कि लकीर को मिटाए न जनता भी देख रही है इस राजनीती को कि किस तरह से मोदी जी जिसको देश की जनता ने इतना सम्मान दिया आज वो नेगेटिव राजनीती पर उतर आये हैं और केजरिवाल जी की बड़ती लोग प्रेता से हैसरुक्षित महसूस कर रहे हैं तो पॉलिटिकल भी जवाब का सुप्रीम कोर्ट का उदर था जिसकी चर्चा आप कई बार कर भी चुते हैं उसके कंटेक्स्ट में अगर देखें तो क्या आप दुबारा एक बार कॉंस्पिजूशन बेंच के सामने जाने का विकल खुला रखेंगे क्या विकलपास के सामने हैं इसलिए मैंने उनको ब कोई कोई स्पैसिफिक स्कीम इनका टार्गेट नहीं है इनका टार्गेट यह कि की बढ़ती लोग प्रियता उसने इनको डरा दिया है कि अगर केजरिवाल जी काम इसी तरह से करते रहे तो इसी तरह से काम करकर करके एक दिन पूरे देश में यह स्टेबिस हो जाएगा कि क के लावा काम नहीं कर रहा है कोई और इसी बात से घबराय हो गए इसलिए यह बिल्ले क्या है कि इनको काम करने से रोख बताएंगे मैं दिल्ली वालों को के जी वाल जी अशौर कर चुके हैं और यहां फिर कहना चाहता हूं कि मैंने अभी कहा भी कि केजरी फाइटर हैं पिछले 6 साल में जितनी इनोंने कोशिश की इनकी तमाम कोशिशों के बाद भी उन्होंने वो सारे काम करके दिखाए जो मैनिफेस्टों में लिखे थे जो जनता से वादे किये थे यहां तक कि जो केजरी वाल जी के विजन में थे वो सारे काम करके दिखाए इनकी तमाम को झाल झाल